सिक्स्थ डे का थोड़ा सा एनालिसिस करने के बाद ये वीडियो बनाया है मैंने कि Tiger3 का क्या होने वाला है। देखो भाई, प्रैक्टिकली बोला जाए तो सबसे बड़ा टेस्टिंग डे ये है। क्यों मालूम है? इस, ये एक ऐसा दिन है जिससे डिसाइडर बोलते हैं ना, डिसाइडर मैच रहता है, वैसे डिसाइड होगा कि ये मूवी कहाँ पे जाएगी। देखो ये मूवी की एक बात मैं प्रैक्टिकली बोल देता हूँ, 500 करोड़ और 400 करोड़ और 350 करोड़ से ये बातों को आप भूल जाओ। भारत में हिंदी में ये कितना कर सकती है उस मामले में मैं बात कर रहा हूँ। 350 करोड़ मन से निकाल दो, ओके। अब जो बोल रहा हूँ, हाँ, अब मैं ये क्यों बोल रहा हूँ कि भाई 350 करोड़ तक मन में रखो, क्या इतना भी होगा या नहीं हिंदी में। देखो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है अगर इतना भी करती है ये मूवी तो, पर क्या ये करेगी, सब सवाल ये है। तो इसका जवाब है कल का दिन। क्यों? सिंपल सी बात है, हाँ वर्किंग डे है कल, मैं मानता हूँ, लेकिन एक ऐसी मूवी है जो इसमें से एक दिन कुछ 43 करोड़ गई थी, एक दिन 58 करोड़ गई थी और दूसरा और एक दिन गई थी 44 या कुछ करोड़, 42 करोड़ टाइप का। बाद में ये मूवी 20 करोड़ पे आई। हाँ, वो मैच का कुछ लोगों ने बोला कि भाई मैच की वजह से कम हुआ होगा। अब आई है ये 15 से लेके 17 करोड़ पे। अब देखो प्रैक्टिकल बात करूँ तो कुछ लोग ये बोलेंगे यार सेमीफाइनल 2 था वो भी इस वजह से ही कम हुआ होगा। आ, फिर भी मैं एक बात कहूँगा कि आज उतना कम नहीं होना चाहिए था ना फिर, आई I mean mean, कल से कम क्यों आया फिर आज? बात को समझो, सेमीफाइनल 1 से उल्टा ज़्यादा आना चाहिए था ना आज कलेक्शन, क्योंकि कल का मेन ज़्यादा मैच था, मतलब ऑब्वियसली भारत के लिए बोल रहा हूँ मैं। सो, कल से तो आज ज़्यादा ही आना चाहिए था, वो तो कल से भी कम दिखा रहा है एट प्रेजेंट। तो मतलब ये बात अब एक्सेप्ट कर लो कि भाई स्टोरी लोगों को नहीं पसंद आई है, उसका असर है, और स्टारडम वाला जो कलेक्शन था वो हो गया। अब जो भी न्यूट्रल ऑडियंस है वो इस मूवी की तरफ नहीं अट्रैक्ट हुई है, ये बात एकदम सच है और यही एक्सेप्ट करना है। अब इसके बाद जो मैं पहले सोच रहा था कि भाई 20 करोड़ तक ये मूवी जा सकती है कल के दिन, अब प्रेडिक्शन करना थोड़ा मुश्किल है 20 वाला। मेरे अकॉर्डिंग 15 करोड़ करेगी कलेक्शन, और इसी के साथ ये 6 दिनों में 202 करोड़ हिंदी नेट, जी हाँ दोस्तों 200, लेकिन हाँ 200 करोड़ के ऊपर भारत में ये मूवी जा रही है, विद बैड स्टोरी मानना पड़ेगा। maneeshsharma जैसे को आप फिल्म दे रहे हो या adityachopra Pakistan <laughs> को प्रेज करने के लिए फिल्म लिख रहा है, एंड सीरियसली शॉकिंग कि SALMAN KHAN इस टाइप की स्क्रिप्ट एक्सेप्ट कर रहे हैं यार। अपने ही स्टारडम पे अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मारना, क्या इतना मजबूरी था सलमान का कि ऐसी स्क्रिप्ट को बिना सोचे समझे यस करने कर देना।
मैं भी इसलिए मैं बोलता हूँ ना कि ये राधे हो, किसी का भाई किसी की जान हो, दबंग थ्री हो, उन मूवीज़ का प्रेशर आज भी सलमान खान पे है, वरना वो इतनी भद्दी मूवी को सामने से कभी हाथ नहीं हाँ नहीं बोलते रे। बात को समझो। तो वही है भाई, स्टोरी वाइज देखा जाए तो जो लोग बोलते हैं ना, मैं खुद बोला था कि एंटरटेनमेंट के लिए देखो, बाकी दिल पे मत लगाओ टाइप का, पर एज अ न्यूट्रल ऑडियंस नहीं आएगा पसंद ये किसी को ज़्यादा। पर फिर भी छः दिनों में 202 करोड़ बुरी नहीं है, लेकिन ये अच्छा भी कलेक्शन नहीं, वैसे नहीं है। मूवी का अगर बजट 300 से साढ़े तीन सौ करोड़ बोला गया है तो ये अभी तक कलेक्शन कुछ भी नहीं है मानना पड़ेगा। देखते हैं चलो क्या होता है, 300 जाएगी या नहीं, मे भी जा भी सकती है आराम आराम से, पर 350 अगर ये बहुत अच्छा किया ना तो 350 मानो, 400, three even 375 no, ये साढ़े तीन सौ भी गई तो ये इसकी अचीवमेंट है। देखते हैं क्या होता है अभी। लेकिन दो हज़ार बारह तेरह जैसा स्टारडम सलमान का थोड़ा सा नहीं है बोलना पड़ेगा फिर। नहीं यार, ऐसा भी नहीं बोल सकते ना, अगर ये स्टोरी अगर सच्चा तगड़ा रहती थोड़ी तो यार फिर तो लोगों को भी पसंद आती ना। लोग अट्रैक्ट नहीं हुए हैं तो इसमें सलमान की नहीं यार, वो story writer the great adityachopra ली झंड की गलती है ना। ली झंड नहीं बोला, ली झंड बोला उसको। चलो देखते हैं क्या होता है छः दिनों में। यार मैं होप कर रहा हूँ कि उतना भी कलेक्शन आए, हाँ मतलब अगर उतना भी नहीं आएगा तो छः दिनों में भी दो सौ नहीं कर रही है भारत में, सातवां दिन लगेगा फिर। मेरा प्रेडिक्शन है लेकिन कि छः दिन में कर रही है। सो कल का मैं पंद्रह करोड़ पकड़ के जा रहा हूँ। हम्म, और फ्राइडे है, थोड़े से स्क्रीन्स कम भी हुए होंगे, फिर भी कर रहा हूँ भाई कल का प्रेडिक्शन। सो छः दिनों में दो सौ एक करोड़ है मेरा prediction Hindi Tiger 3। Take care, share कीजिए वीडियो को। आपको क्या कहना है बताइए।